हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो Chroma tech YouTube channel. And इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे Dot os के लेटेस्ट 5.1 ऑफिशियल Android 11 अपडेट के बारे में। सबसे पहले अबाउट फोन की बात करेंगे। यहाँ पे आपको मिलता है DotOS version 5.1 official Android 11 के ऊपर बेस्ड ये वाला अपडेट मिलता है। And Redmi Note 5 Pro आप यहाँ पे डिवाइस नेम देख सकते हो। ये जो लुक है ना, ये आपको MIUI 12.5 से इंस्पायर्ड देखने को मिलता है। Android 11 का सपोर्ट है। और आगे आप फर्दर जाओगे तो यहाँ पे भी आपको ड्रॉइड ऑन टाइम का एक लोगो वगैरह यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। Dot os वर्जन आप यहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। Android 11 आपको आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलेगा। लेटेस्ट मे 5 2021 का एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल, उसके साथ जो कर्नल यहाँ पे यूज किया है वो है स्टॉर्म ब्रेकर का। तो स्टॉर्म ब्रेकर X7 का आपको यहाँ पे इस रोम के अंदर है जो इनबिल्ट कर्नल देखने को मिलता है। इसके अंदर जो परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छी आपको देखने को मिल जाएगी। अब सिस्टम के अंदर आते हैं, यहाँ पे अपडेटर मिल जाता है, सो आप यहाँ से ओटी अपडेट्स चेकआउट कर सकते हो। जेस्चर्स के अंदर आपको सिस्टम नेविगेशन के अंदर 2 बटन 3 बटन एंड यहाँ पे आपको फर्दर कोई भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलता। अगर आप यहाँ पे सेटिंग देखोगे ना तो ये टोटली इंस्पायर्ड है Android 12 से, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये सेम चीज़ आपको Android 12 के अंदर देखने को मिल जाती है। सो ये चीज़ आप अभी आप देख सकते हो, ये आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगी। एंड जो आपका क्विक सेटिंग पैनल है वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। डेटा यूसेज वगैरह यहाँ से आप एडिट कर सकते हो एंड कुछ और फर्दर चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। अब चलते हैं फिर से सीधा सेटिंग के ऊपर और यहाँ पे यूआई आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। और नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे बात करेंगे सिक्योरिटी की। सिक्योरिटी के अंदर आपको फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट दोनों का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपको मैं यहाँ पे स्पीड एक बार से चेक करवा देता हूँ। कुछ इस तरीके की आपको यहाँ पे जो है फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड मिलती है, काफ़ी फास्ट है, इंस्टेंटली आपका फ़ोन यहाँ पे अनलॉक हो जाता है। अगर आप यूज़ करना चाहते हो फेस अनलॉक तो आप उसको भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हो, आपको यहाँ पे भी कोई इशू नहीं आने वाला। कल से यूज़ कर रहा हूँ, इसके अंदर जो बैटरी बैकअप है ना वो भी काफ़ी स्टेबल आपको देखने को मिलेगा। ऑलमोस्ट 7 टू 8 आवर का स्क्रीन ऑन टाइम आपको इस रोम के ऊपर इजीली मिल जाएगा। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो तो आपको यहाँ पे कोई भी इशू नहीं आएगा। एंड मेरे को कोई चार्जिंग के अंदर भी ऐसा इशू नहीं आया। हालांकि जब आपका डिवाइस थोड़ा हीट करेगा ना, जब आप 18 वॉट फास्ट चार्जर से इसको चार्ज करने की कोशिश करोगे तो थोड़ा सा आपको स्लो चार्जिंग का इशू आ सकता है, तो वहाँ पे थोड़ा ध्यान रखना है। वैसे आपको जो है रोम के अंदर कोई भी हीटिंग इशू नहीं फेस करना पड़ेगा। साउंड के अंदर मी साउंड इन्हेंसर आपको नीचे देखने को मिल जाएगा, इसको आप इनेबल कर सकते हो। बाकी आपको सभी जो है टच के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले के अंदर चलते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाता है नीचे एक्सेंट कलर चेंज करने का ऑप्शन, सो आप इसको कैसे भी सेट कर सकते हो। फिलहाल मैंने Android 12 से जो न्यू फीचर है ना वो आपको मैं आगे बताऊंगा, उसको इनेबल किया है तो यहाँ पे जो आपका एक्सेंट कलर है ना वो चेंज नहीं होता। आप देख सकते हो मैं चेंज करने की कोशिश करता हूँ बट ये यहाँ पे चेंज नहीं होता। हेडलाइन बॉडी फॉन्ट आपका यहाँ पे जो है आप इसको कुछ इस तरीके से सेट कर सकते हो, काफ़ी सारे मिल जाते हैं। बट जब आप डिवाइस रीस्टार्ट करोगे ये सभी सेटिंग्स आपकी यहाँ पे रीसेट हो जाएंगी। देन आइकन शेप चेंज कर सकते हो।
टैप टू वेक आपको चेक करवा देता हूँ। Tap to wake I think आपका वर्किंग है। टैप टू स्लीप भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। सो ये दोनों फीचर्स काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। स्टाइल्स एंड वॉलपेपर के अंदर आपको यहाँ पे जो है ऑन डिवाइस वॉलपेपर ये वाला देखने को मिलता है। उसके बाद कस्टमाइजेशंस के अंदर आते हैं तो यहाँ पे वॉलपेपर के रिलेटेड आपको कस्टमाइजेशंस देखने को मिल जाती है। यहाँ से आप जो है गैलरी के अंदर से लगा सकते हो या फिर DotOS एक्सक्लूसिव आप इनको सेट कर सकते हो। लाइव डिस्प्ले का ऑप्शन है, इसके अंदर कलर प्रोफाइल आप चेंज कर सकते हो। Standard reading dynamic display mode आपको मिल जाता है। उसके बाद कलर टेम्परेचर आप यहाँ से सेट कर सकते हो, कलर कैलिब्रेशन कर सकते हो एंड नीचे आपको मिलता है पिक्चर एडजस्टमेंट के रिलेटेड ऑप्शन। तो थोड़ी सैचुरेशन इंक्रीज करके आप एमुलेट टाइप कलर्स को यहाँ पे इनेबल कर सकते हो बेसिकली। एंड डार्क थीम आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। पिच ब्लैक डार्क थीम आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ये आपको यहाँ पे इनबिल्ट देखने को मिल जाएगा एंड काफ़ी कूल सा भी लगता है। अब आ जाते हैं कस्टमाइजेशन के अंदर। तो कस्टमाइजेशन वाला सेक्शन ये आपको यहाँ पे मिल जाता है, ये सेम एज इट इज़ है। वॉलपेपर का सेक्शन मैंने आपको चेक करवा दिया। एओडी एंड लॉक स्क्रीन के अंदर आपको कुछ भी नहीं मिलता। स्टेटस बार के अंदर आपको ये सभी चीज़ें सेम देखने को मिलती है एंड इनको आप इनेबल कर सकते हो। ये DotOS के अंदर आपको कुछ इस तरीके से ही इंटरफेस मिलता है। काफ़ी सारे लोगों को पता है, मोस्ट ऑफ द पीपल्स को ये सभी चीज़ें पता है। क्विक सेटिंग के अंदर आते हैं तो यहाँ पे भी आपको ये सब कुछ चीज़ें मिल जाती है। अब न्यू जो चीज़ मिलती है वो आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले ऐप लॉक का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, सो आप इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आपको यहाँ पे ऐप लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा। थोड़ा सा लाइट का प्रॉब्लम आ गया तो मैंने एक लाइट को ऑफ कर दिया, उसकी वजह से थोड़ा सा आपको डार्क टाइप यहाँ पे यूआई देखने को मिलेगा। सो सॉरी फॉर दैट. सबसे पहले अब यहाँ पे बात करेंगे दी लैब की। सो यहाँ पे आपको मिलता है मोनेट वॉनेब, ये कुछ आपको इस टाइप से देखने को मिल जाता है। इसको इनेबल कर सकते हो, ये आपका इंजन इनेबल हो जाएगा। अगर आप इसको इनेबल नहीं करना चाहते तो आपके जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स मैंने आपको दिखाए थे ना, एक्सेंट पे कलर वगैरह जो चेंज नहीं होते, अब आप इसको इनेबल कर सकते हो। जैसे ही आप इसको इनेबल करोगे तो आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन इनेबल्ड देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आप कलर्स वगैरह को चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से। एंड जो यूआई है ना वो आपको टोटली इंस्पायर्ड मिलेगी एंड्रॉयड 12 से। उसके साथ आपको अमाउंट ऑफ जनरेटेड कलर्स का भी ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे लिखा है more colours is equal to better accuracy, तो ज़्यादा कलर्स आप इनेबल करोगे तो थोड़ी सी बेटर एक्यूरेसी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे जो है ना यूआई को टोटली चेंज कर सकते हो। एंड ये इंप्लीमेंटेशन है एंड्रॉयड 12 से, जो कि काफ़ी कूल आपको देखने को मिल जाती है इस अपडेट के अंदर। एंड ऑलमोस्ट जितने भी डिवाइसेस के लिए ये वाला अपडेट रोल आउट हुआ है उनके लिए ये चीज़ आपको मिल जाती है। क्लॉक फेस मिल जाता है, इसके अंदर कुछ क्लॉक्स आपको मिल जाती हैं जिनको आप इनेबल कर सकते हो, लगा सकते हो। बटन्स के अंदर ये ऑप्शन मिलते हैं, थीम्स का ऑप्शन मिलता है और यहाँ से आप जो है वन प्लस स्लेट वगैरह यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। उसके बाद आपको आइकन पैक चेंज करने का ऑप्शन मिलता है तो आप इसको भी जो है चेंज कर सकते हो। बट ये सभी सेटिंग्स मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो आपकी रीसेट हो जाएंगी। नीचे आप देखोगे ना Monet engine is enabled, accent colour control has been disabled, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। जो आपका एक्सेंट कलर वाला ऑप्शन है ना वो जब आप उस लैब वाले ऑप्शन को डिसेबल करोगे तभी वर्क करेगा।
सिस्टम की बात करेंगे, यहाँ पे आपको ये चीज़ें मिल जाती है, double tap to status bar वाला ये ऑप्शन मिलता है, स्लीव वाला, एंड इसको आप यूज़ कर सकते हो। बाकी काफ़ी सारे आपको जेस्चर्स यहाँ पे मिल जाते हैं और एडवांस रीस्टार्ट वगैरह भी आपको मिल जाएगा। लॉन्चर ग्रिड आप चेंज कर सकते हो, मेंटेनर वगैरह का नेम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एंड कुछ इस तरीके से ओवरऑल आपको न्यू फीचर्स इस DotOS 5.1 के अंदर मिल जाएंगे।
चलो लाइट
फिक्स हो चुकी है, अभी आपको मैं फिर से कुछ चीज़ें और चेक करवा देता हूँ। अब आपको यहाँ पे जो लॉन्चर मिलता है ना, सबसे पहले ये वाली रोम वेनिला वर्जन है, क्योंकि जी एप्स के अंदर ना मेरे को कोई फाइल अपलोडेड नहीं मिली थी सोर्स फोर्ज के अंदर, सो मेरे को यहाँ पे ना जी एप्स वाला बिल्ड नहीं मिला। सो अगर आपको मिलता है काफ़ी अच्छी बात है। आपको यहाँ पे जो ना लॉन्चर के अंदर वेनिला रोम के अंदर आइकन पैक, आइकन साइज वगैरह चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। देन डबल टैप जेस्चर मिल जाता है, हिडन ऐप्स का ऑप्शन है जो कि ऐप लॉकर की तरह वर्क करता है, तो आप यहाँ से ऐप्स को हाइड वगैरह कर सकते हो। अब यहाँ पे सबसे पहले इंस्टेंट ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड की बात करेंगे। सो जो स्पीड है ना वो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगी एंड काफ़ी आपको अच्छी यहाँ पे जो है ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड देखने को मिलेगी। एंड कोई भी लैग वगैरह मैंने स्टिल यहाँ पे यूआई के अंदर नहीं फेस किया, काफ़ी अच्छी आपको स्मूथ रोम देखने को मिल जाती है। एंड कुछ इस तरीके से आपको एनिमेशंस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। सो अपने अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे चीज़ों को चेकआउट कर सकते हो। अगर रैम मैनेजमेंट की बात करते हैं, सो रैम मैनेजमेंट आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको रैम मैनेजमेंट मिलता है। रोम काफ़ी स्मूथ है, कोई भी आपको यहाँ पे लैग वगैरह नहीं फेस करना पड़ेगा, काफ़ी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन आपको मिल जाती है रोम के अंदर। एंड ये वाला जो बिल्ड है ये मैंने आपको पहले बता दिया, वेनिला बिल्ड है। सो इसके अंदर आपको नीचे screenshot, clear all and share और शेयर का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। लेफ्ट साइड में गूगल कार्ड्स का ऑप्शन आपको नहीं मिलता क्योंकि ये वाला बिल्ड आपको वेनिला बिल्ड मिलता है।
सो गाइस
अब यहाँ पे बात करेंगे इस रोम के ऊपर डिवाइस के सर्टिफिकेशन की, तो आपका डिवाइस यहाँ पे सर्टिफाइड आपको मिल जाता है एंड विदाउट रूट आपका सेफ्टी नेट यहाँ पे पास रहने वाला है। सेफ्टी नेट एपीआई एरर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी या फिर अटेस्टेशन फेल मिलेगा, क्योंकि मैंने रोम को है ना जो थोड़े ओल्ड मैजिस्क वर्जन के साथ रूट किया है, 23 वाले के साथ आपको टेस्टेशन में भी फेल देखने को मिलेगी। सो आप उसको मैन्युअली फिक्स कर सकते हो और रूट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। विदाउट रूट आपके बैंकिंग ऐप्स यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। स्टॉक कैमरा की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको जी कैम गो वर्जन मिलता है। सो आप इसको यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज आप फुल जी कैम यहाँ पे ट्राई कर सकते हो, वो भी आपका यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्किंग रहने वाला है। 8.1 या फिर 7.4 आप कोई भी इंस्टॉल कर सकते हो। अब बात करेंगे परफॉर्मेंस की। सो इस रोम की जो परफॉर्मेंस है वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो। अगर आप एक गेमर हो ना तो आपको ये लिए ये वाली रोम आपको नहीं मिलती। गेमिंग मैंने ट्राई करके देखा था, सो गेमिंग के अंदर वैसे कोई आपको ज़्यादा इशू नहीं आएगा, बट गेमर्स के लिए ये वाली रोम आपको नहीं मिलती। एफ पी एस काफ़ी ड्रॉप होता है तो वहाँ पर आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है। अदरवाइज़ आप यहाँ पे जो है ना कर्नल वगैरह चेंज करके ट्राई कर सकते हो। ये कुछ स्कोर्स आपको मिल जाते हैं वर्जन 8.4 4.7 के ऊपर वन लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास, जो कि कुछ इस तरीके से आपको मिलता है। सो नॉर्मल यूज़र हो ना तो आपको ऐसे कोई यहाँ पे इशू नहीं आएगा। Dot os के अंदर काफ़ी अच्छे से आप इसको यूज़ कर सकते हो, परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी एंड फीचर्स भी काफ़ी कमाल के इस अपडेट के अंदर आपको मिल जाते हैं। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।